बच्चों, आज हम महावीर प्रसाद द्विवेदी द्वारा लिखित निबंध स्त्री शिक्षा के विरोधी कुतर्कों का खंडन का भाग दो पढ़ेंगे, जो पृष्ठ संख्या बासठ से प्रारंभ है। थोड़ा सा हम पीछे का एक बार पढ़ लेते हैं कि जो तर्क दिया है स्त्री शिक्षा के विरोधी लोगों ने, उन्होंने कहा है कि नाटकों में स्त्रियों से संस्कृत न बुलवाकर कवियों या लेखकों ने स्त्रियों से प्राकृत बुलवाई है। तो लेखक कहते हैं कि नाटकों में स्त्रियों का प्राकृत बोलना उनके अपढ़ होने का प्रमाण नहीं। अधिक से अधिक इतना ही कहा जा सकता है कि वे संस्कृत न बोल सकती थी। इसको हम ऐसे समझ सकते हैं बच्चों कि हमें अंग्रेज़ी बोलनी नहीं आती, लेकिन हमें हिंदी बोलनी तो आती है, और हमें हिंदी बोलना आना और अंग्रेज़ी ना बोलना आना या कोई भी अन्य भाषा ना बोलना आना इस बात का कतई प्रमाण नहीं है कि हम अनपढ़ हैं या गंवार हैं। उसी प्रकार उस समय की बोलचाल की भाषा प्राकृत थी और संस्कृत एक विद्वानों की भाषा थी। तो संस्कृत न आना इसका अर्थ कतई नहीं है कि उस समय की स्त्रियाँ पढ़ी लिखी नहीं थी, उन्हें प्राकृत भाषा आती थी। अच्छा, तो उत्तर रामचरितों में ऋषियों की वेदांतवादिनी पत्नियाँ कौन सी भाषा बोलती थी? वे तो संस्कृत ही बोलती थी। उनकी संस्कृत क्या कोई गंवारी संस्कृत थी? भवभूति और कालिदास आदि के नाटक जिस जमाने के हैं, उस जमाने में शिक्षितों का सम, समस्त समुदाय संस्कृत ही बोलता था। इसका प्रमाण पहले कोई दे ले, तब प्राकृत बोलने वाली स्त्रियों को अपढ़ बताने का साहस करे। अर्थात शिक्षितों का समुदाय प्राय उस वक्त प्राकृत ही बोलता था। उस समय की बोलचाल की जो भाषा थी वो प्राकृत ही थी। संस्कृत बोलना कोई आवश्यक नहीं था, इसलिए कहा है कि पहले यह बता दे कि समस्त समुदाय संस्कृत ही बोलता था, पहले इसका कोई यदि प्रमाण दे तब स्त्रियों को अपढ़ अर्थात अनपढ़ बताए। इसका क्या सबूत कि उस जमाने में बोलचाल की भाषा प्राकृत न थी? सबूत तो प्राकृत के चलन के ही मिलते हैं। इसके उदाहरण में कवि कहते हैं, लेखक कहते हैं कि प्राकृत यदि उस समय की प्रचलित भाषा न होती तो बौद्धों तथा जैनों के हजारों ग्रंथ उसमें क्यों लिखे जाते। उस समय की प्रचलित भाषा प्राकृत थी क्योंकि बौद्धों और जैनों के हजारों ग्रंथ प्राकृत भाषा में लिखे गए थे और भगवान शाक्य मुनि तथा उनके चेले प्राकृत भाषा में ही उपदेश देते थे। बौद्धों के त्रिपिटक ग्रंथ की रचना भी प्राकृत में ही की गई थी और उसे प्राकृत में किए जाने का एकमात्र कारण यही है कि उस जमाने में प्राकृत ही सर्वसाधारण अर्थात सभी लोगों के बोलने की भाषा थी। इसलिए प्राकृत बोलना और लिखना अपढ़ और अशिक्षित होने का चिन्ह नहीं। जिस प्रकार आज के समय में हिंदी बोलना और लिखना अनपढ़ होने का कतई प्रमाण नहीं।
जिन पंडितों ने गाथा सप्तशती, सेतुबंध महाकाव्य और कुमारपाल चरित आदि ग्रंथ प्राकृत में बनाए हैं, वे यदि अपढ़ और गंवार थे तो हिंदी के प्रसिद्ध से भी प्रसिद्ध अखबार का संपादक इस ज़माने में अपढ़ और गंवार कहा जा सकता है। क्योंकि गाथा सप्तशती, कुमारपाल चरित प्राकृत में लिखे गए थे, उसी प्रकार आज का जो प्रमुख हिंदी भाषा का जो अखबार है उसका संपादक भी इस मायने में गंवार कहा जा सकता है, क्योंकि वह भी तो अपने ज़माने की प्रचलित भाषा में अखबार लिखता है। और ऐसे ही उस समय पंडितों ने अपनी भाषा प्राकृत में सप्तशती, सेतुबंध महाकाव्य, कुमारपाल परिचित लिखे। तो यहाँ पर लेखक ये कहना चाहते हैं कि जिस समाज में, जिस युग में जो भाषा प्रचलित होती है, बोलचाल की भाषा वही होती है। इसलिए प्राकृत बोलना किसी के भी अनपढ़ होने का प्रमाण नहीं। हिंदी, बंगला आदि भाषाएँ आजकल की प्राकृत है। शौरसैनी, मागधी, महाराष्ट्री और पाली आदि भाषाएँ उस ज़माने की थी। जिस प्रकार हिंदी और बांग्ला आजकल की प्राकृत भाषाएँ कहलाती है, उसी प्रकार शौरसैनी, मागधी, महाराष्ट्री और पाली उस ज़माने की प्राकृत भाषा थी। प्राकृत पढ़कर भी उस ज़माने में लोग उसी तरह सभ्य, शिक्षित और पंडित हो सकते थे, जिस तरह हिंदी, बांग्ला, मराठी आदि भाषाएँ पढ़कर इस ज़माने में हम हो सकते हैं। अब यदि हम महाराष्ट्र में जाएँ तो क्या उन लोगों को हिंदी आएगी? नहीं। उनकी भाषा, उनकी पढ़ाई का माध्यम है मराठी। तो वो मराठी पढ़ रहे हैं तो क्या आप उन्हें अनपढ़ कहेंगे? कदापि नहीं। फिर प्राकृत बोलना अनपढ़ होने का सबूत है, यह बात कैसे मानी जा सकती है? तो इस प्रकार हम देखते हैं कि उन्होंने महावीर प्रसाद द्विवेदी ने किस तरह इस तर्क का खंडन किया है कि उस समय के संस्कृत कवियों और लेखकों की रचनाओं में स्त्रियाँ प्राकृत बोलती थी, इसलिए वे अनपढ़ थी। तो यहाँ पर महावीर प्रसाद द्विवेदी ने इसका भली भांति उत्तर दिया है। जिस समय आचार्यों ने नाट्यशास्त्र संबंधी नियम बनाए थे, उस समय सर्वसाधारण की भाषा संस्कृत नहीं थी। यहाँ पर आगे महावीर प्रसाद द्विवेदी बताते हैं कि सर्वसाधारण की भाषा संस्कृत नहीं थी, कुछ चुने हुए लोग ही संस्कृत बोलते या बोल सकते थे, हर किसी को संस्कृत भाषा नहीं आती थी। इसी से उन्होंने उनकी भाषा संस्कृत और दूसरे लोगों तथा स्त्रियों की भाषा प्राकृत रखने का नियम कर दिया। अगर किसी को संस्कृत नहीं आती तो उस समय के लेखों और रचनाओं को कैसे पढ़ेगा, इसलिए दूसरे लोगों और स्त्रियों की भाषा प्राकृत रखने का नियम कर दिया गया। पुराने ज़माने में स्त्रियों के लिए कोई विश्वविद्यालय नहीं था। फिर नियमबद्ध प्रणाली का उल्लेख आदि पुराणों में ना मिले तो क्या आश्चर्य। यहाँ पर लेखक ये कहना चाहते हैं कि यदि किसी चीज़ का उल्लेख कहीं नहीं है तो इसका मतलब वह है ही नहीं, ये बिल्कुल अच्छी बात नहीं है।
हो सकता है उसका उल्लेख कहीं रहा हो पर नष्ट हो गया हो। हम पढ़ते हैं कि रामायण में पुष्पक विमान था जिस पर रावण सीता का हरण करके ले गया था। पुराने ज़माने में विमान उड़ते थे। तो क्या आप बता सकते हैं कि इस समय उस विमान का वर्णन क्यों नहीं मिलता या उसे बनाने का वर्णन क्यों नहीं मिलता? बताइए, उनके बनाने की विद्या सिखाने वाला कोई शास्त्र? बड़े बड़े जहाज़ों पर सवार होकर लोग दीपांतरों यानी एक द्वीप से दूसरे द्वीप की तरफ़ जाते थे। दिखाइए जहाज़ बनाने की नियमबद्ध प्रणाली के दर्शक ग्रंथ। पुराण आदि में विमानों और जहाज़ों द्वारा की गई यात्रियों, यात्राओं के हवाले देखकर हम उनका अस्तित्व तो बड़े गर्व से स्वीकार करते हैं, परंतु पुराने ग्रंथों में अनेक प्रगल्भ पंडिताओं के नाम के उल्लेख को देखकर कुछ लोग भारत की तत्कालीन स्त्रियों को मूर्ख, अपढ़ और गंवार बताते हैं। हम जहाज़ और विमान आदि का वर्णन पढ़कर उन पर विश्वास कर लेते हैं, लेकिन हम उस समय की विदुषी स्त्रियों का ज्ञान देखकर, उनकी जानकारी देखकर उनके अस्तित्व को नकार देते हैं और उन्हें मूर्ख और अनपढ़ और गंवार बताते हैं। ये कैसा न्याय है? इस तर्कशास्त्रज्ञता और इस न्यायशीलता की बलिहारी, अर्थात ये न्याय लेखक को कुछ समझ में नहीं आता। अर्थात विमान आदि का वर्णन, इस पर तो लोग विश्वास करते हैं, लेकिन उस समय विदुषी स्त्रियाँ थी, पढ़ती थी, वेद आदि की ज्ञाता थी, ये कोई नहीं मानता। वेदों को प्राय सभी हिंदू ईश्वरकृत मानते हैं, अर्थात वेदों को ईश्वर की रचना मानते हैं, अर्थात वेदों की रचना ईश्वर ने की है, किसी मनुष्य ने नहीं की। सो ईश्वर तो वेद मंत्रों की रचना अथवा उनका दर्शन विश्ववरा आदि स्त्रियों से कराए और हम उन्हें ककहरा पढ़ाना भी पाप समझे। अर्थात उन वेदों में भी वर्णन है कि वेद मंत्रों की रचना एक विश्ववरा नामक स्त्री ने की है। उनमें से कुछ वेद मंत्रों की रचना और उनका दर्शन विश्ववरा नामक स्त्री ने की है। तो हम इस, उन स्त्रियों को ककहरा अर्थात कैका केकी पढ़ाना भी पाप समझे। शीला और विद्या स्त्री आदि कौन थी? आप पीछे के भाग में देखेंगे, उनके बारे में बता रखा है। वे स्त्री थी या नहीं? स्त्री ही थी। वे बड़े बड़े पुरुष कवियों से आदृत हुई थी या नहीं? हुई थी, अर्थात बड़े बड़े पुरुष कवियों ने उन्हें आदर दिया था। शारंगधर पद्धति में उनकी कविता के नमूने हैं या नहीं? ज़रूर हैं। बौद्ध ग्रंथ त्रिपिटक के अंतर्गत थेरी गाथा में जिन सैकड़ों स्त्रियों की पद्य रचना दी गई है, क्या वे अनपढ़ थी? नहीं, वे पढ़ी लिखी थी, तभी उनकी रचना थेरी गाथा में दी गई। जिस भारत में कुमारियों को चित्र बनाने, नाचने, गाने, बजाने, फूल चुनने, हार गुथने और पैर मलने तक की कला सीखने की आज्ञा थी, क्या उन, उनको अनपढ़ रखा जाता? क्या उनको पढ़ने लिखने की आज्ञा नहीं दी जाती? लेखक ऐसा नहीं मानते। कौन विद्वान ऐसी बात मुख से निकालेगा? कोई अनपढ़, कोई मूर्ख ही बात, ऐसी बात सोचेगा और कोई निकाले भी तो उसे मानेगा कौन? अर्थात जहाँ माला बनाने की, फूल गूंथने की, गाने बजाने की भी शिक्षा दी जा रही है, हम ऐसा नहीं मानते कि उस समय में स्त्रियों को, राजकुमारियों को, कन्याओं को पढ़ने की आज्ञा नहीं दी जाती हो। आगे लेखक कहते हैं कि अत्रि की पत्नी पत्नी धर्म पर व्याख्यान देते समय अपना घंटों पांडित्य यानी अपनी, अपना ज्ञान प्रकट कर सकती है। गार्गी नामक जो विद्वान स्त्री थी, विदुषी स्त्री थी, वो बड़े बड़े ब्रह्मवादियों को हरा सकती हैं। मंडन मिश्र की सहधर्मचारिणी अर्थात पत्नी शंकराचार्य नामक विद्वान के छक्के छुड़ा सकती है, अर्थात ज्ञान में उसको अपने पीछे छोड़ सकती हैं। गजब, ये सब हो सकता है, इससे अधिक भयंकर बात और क्या हो सकेगी। अर्थात ये उनका ज्ञान ही था, पढ़ने लिखने के बाद का ज्ञान ही था कि उन्होंने अपने समय के विद्वानों को अपने ज्ञान से हरा दिया। तो यहाँ पर लेखक कह रहे हैं यह सब पापी पढ़ने का ही अपराध है, यह पढ़ने का ही तो अपराध है। फिर आप ये कैसे कह सकते हैं कि स्त्रियाँ उस समय पढ़ती नहीं थी? ने न वे पढ़ती न वे पूजनीय पुरुषों का मुकाबला करती, ना तो वे पढ़ती ज्ञान अर्जित करती और न ही उस समय के विद्वान पुरुषों का मुकाबला करती और उन्हें हराती। यह सारा दुराचार स्त्रियों को पढ़ाने का ही तो कुफल है, समझे? यह जो सारी बातें हैं ये स्त्रियों को पढ़ाने का अनर्थ ही तो है। और यदि यह पढ़ाने का ही अनर्थ है तो फिर किस तरह से कुछ लोग ये कह सकते हैं कि उस समय की स्त्रियाँ अनपढ़ थी, गंवार थी। स्त्रियों के लिए पढ़ना कालकूट, कालकूट एक भयंकर विष है जो समुद्र मंथन के समय निकला था। तो कहा गया है कि स्त्रियों के लिए पढ़ना तो कालकूट जैसा विष और पुरुषों के लिए अमृत। उस समुद्र मंथन में जब मंथन किया गया था तो विष निकला था, क्योंकि शेषनाग के फनों से उस समुद्र का मंथन किया गया था। तो जो शेषनाग के मुंह से जो रिसा वो विष, कालकूट विष, और उस मंथन से निकला हुआ अमृत। तो कहा गया है स्त्रियों का पढ़ना तो कालकूट विष और पुरुषों का पढ़ना अमृत का घूंट। ऐसी क्या दलील है? इन दलीलों और दृष्टांतों के आधार पर ही कुछ लोग स्त्रियों को अनपढ़ रखकर भारतवर्ष का गौरव बढ़ाने चाहते हैं। ये एक व्यंग्य है बच्चों, इसका मतलब कुछ लोग कुछ लोग ऐसे लोग स्त्रियों को अनपढ़ रखकर भारतवर्ष का गौरव घटाना चाहते हैं, उसके गौरव को नष्ट करना चाहते हैं। क्योंकि स्त्रियों की शिक्षा ही आजकल सब कुछ है। एक स्त्री पढ़ती है तो उसका पूरा कुल, पूरा उसका वंश तर जाता है। मान लीजिए पुराने ज़माने में भारत की एक भी स्त्री पढ़ी लिखी न थी, न सही। यहाँ पर लेखक कहते हैं कि यदि उस समय की एक बार को हम मान लेते हैं कि उस समय की स्त्रियाँ पढ़ी लिखी हुई नहीं थी, चलो हम मान लेते हैं न सही, उस समय स्त्रियों को पढ़ाने की ज़रूरत नहीं समझी गई होगी, पर अब तो है। अब तो बहुत आवश्यक है कि स्त्रियों को पढ़ाया जाए, तो आप तो पढ़ाना चाहिए। हमने सैकड़ों पुराने नियमों, आदेशों, प्रणालियों को तोड़ दिया है या नहीं तोड़ा है?
तो फिर हम इस स्त्रियों को अनपढ़ रखने की इस पुरानी चाल अर्थात परंपरा को भी क्यों ना तोड़ दें? हमारी प्रार्थना तो यह है कि स्त्री शिक्षा के विपक्षियों को अर्थात स्त्री शिक्षा को नहीं देना चाहिए, इस बात को मानने वाले लोगों के लिए क्षण भर के लिए भी इस कल्पना को अपने मन में स्थान नहीं देना चाहिए कि पुराने ज़माने में यहाँ की सारी स्त्रियाँ अपढ़ थी अथवा उन्हें पढ़ने की आज्ञा न थी। जो लोग पुराने पुराणों में पढ़ी लिखी स्त्रियों के हवाले मांगते हैं, उन्हें श्रीमद् भागवत दशम स्कंद के उत्तरार्ध का तिरपनवा अध्याय पढ़ना चाहिए। इसमें रुक्मणी हरण की कथा है। रुक्मणी ने एक लंबा चौड़ा पत्र एकांत में लिखकर एक ब्राह्मण के हाथ श्री कृष्ण को भेजा था और वो संस्कृत में था, प्राकृत में नहीं था। यदि वे अनपढ़ होती तो फिर कैसे वे संस्कृत में वह श्लोक लिखकर श्री कृष्ण के हाथ भेजती कि आकर उन्हें बचा लीजिए और उनका उनसे विवाह कर लीजिए। भागवत तो प्राकृत में नहीं लिखी गई, भागवत तो संस्कृत में लिखी गई है, फिर उसके प्राकृत में होने का उल्लेख तो कहीं भी नहीं है। उसमें रुक्मणी ने जो पांडित्य दिखाया है वह उसके अल्पज्ञ, अपढ़ होने का और गंवारपन का सूचक नहीं। फिर लोग कैसे कहते हैं कि पुराने समय में स्त्रियों को पढ़ाने की परंपरा नहीं थी। पुराने ढंग के पक्के सनातन धर्मा धर्मावलंबियों की दृष्टि में नाटकों की अपेक्षा भागवत का महत्व बहुत ही अधिक होना चाहिए और है भी। इस दशा में यदि उनमें से कोई यह कहे कि सभी प्राककालीन स्त्रियाँ अपढ़ होती थी तो उनकी बात पर विश्वास करने की ज़रूरत नहीं। भागवत की बात यदि पुराणकार या कवि की कल्पना मानी जाए तो नाटकों की बात उससे भी गई बीती समझनी चाहिए। यदि हम भागवत को हम यदि कल्पनाशील माने तो नाटक और पुराण तो उससे भी कहीं अधिक कल्पना पर आधारित हैं। इसलिए हमें उसमें लिखी हुई बातों को नहीं मानना चाहिए कि उस समय की स्त्रियाँ अनपढ़ थी। स्त्रियों का किया हुआ अनर्थ यदि पढ़ाने का ही परिणाम है, लेखक कहना चाहते हैं कि ये जो स्त्री शिक्षा के विरोधी जो ये कुतर्क देते हैं कि स्त्रियाँ पढ़ती हैं तो उनके पढ़ाने का ही परिणाम है कि घर में अनर्थ होते हैं, गृह सुख का नाश होता है। तो फिर तो यदि किसी घर में यदि कोई पुरुष गृह सुख का नाश कर रहा है, अनर्थ कर रहा है, पिटाई कर रहा है अपनी पत्नी की, बच्चों के साथ अच्छा व्यवहार नहीं कर रहा है, कमा कर नहीं ला रहा है, मदिरा अर्थात शराब का सेवन करके बच्चों और अपनी पत्नी को पीट रहा है, तो यह अनर्थ भी उसकी विद्या और शिक्षा का ही परिणाम समझना चाहिए। बम के गोले फेंकना, नरहत्या करना, डाके डालना, चोरियाँ करना, घूस लेना, ये सब यदि पढ़ने लिखने का ही परिणाम हो तो सारे कॉलेज, शिक्षा, स्कूल, पाठशालाएँ बंद हो जानी चाहिए।
ये सब चीज़ें तब भी होती हैं जब लोग पढ़े लिखे होते हैं। अपराध वहाँ भी होते हैं जहाँ अपराधी पढ़ा लिखा होता है। तो यह केवल पढ़ाई का ही कुपरिणाम नहीं है, यह तो उसके, उस पढ़ाई, उसकी शिक्षा का दुरुपयोग अर्थात उसे सही अर्थ में नहीं लेने का परिणाम है। परंतु विक्षिप्तों, बात व्यथितों और गृहग्रस्तों के सिवा ऐसी दलीलें पेश करने वाले बहुत ही कम मिलेंगे। अर्थात जो पागल होते हैं वो ही यह बात करते हैं कि पढ़ने लिखने का ही यह सब कुपरिणाम है कि स्त्रियों के पढ़ने से घर बिगड़ते हैं। शकुंतला ने दुष्यंत को कटु वाक्य कहकर कौन सी अस्वाभाविकता दिखाई? अर्थात शकुंतला ने जो दुष्यंत को कहा कि आपने मुझ गर्भवती स्त्री को छोड़कर अन्याय किया है, तो यह बात कौन सी अनोखी है? क्या वह यह कहती कि आर्यपुत्र शाबाश, आपने बहुत अच्छा काम किया जो मेरे साथ गांधर्व विवाह करके छोड़ दिया, आप नीति, न्याय और सदाचार धर्म की प्रत्यक्ष मूर्ति हैं। क्या वो यह कहती? यह कदापि नहीं कहती। कोई भी पत्नी अपने साथ हुए इस व्यवहार पर कुछ न कुछ कटु वाक्य ज़रूर कहती, और यदि यह शकुंतला ने कह दिया तो कहाँ की बुरी बात हो गई। पत्नी पर घोर से घोर अत्याचार करके भी जो लोग उनसे ऐसी आशा रखते हैं कि पत्नी उसका कोई भी प्रतिकार न रखे, न करे, तो वो मनुष्य स्वभाव का किंचित भी ज्ञान नहीं रखते। सीता से अधिक साध्वी पतिव्रता नारी भी नहीं सुनी गई। पर जिस कवि ने शकुंतला नाटक में अपमानित हुई शकुंतला से दुष्यंत के विषय में यह दुर्वाक्य कहाया है, उसी कवि ने परित्यक्त होने पर यानी छोड़े जाने पर सीता से भी रामचंद्र के विषय में क्या कहाया है, सुनिए। जब राम ने गर्भवती सीता को वन में ले जाने के लिए लक्ष्मण से कहा और सीता ने यह सोचा कि लक्ष्मण मुझे वन में घुमाने ले जा रहे हैं, जब उन्हें यह पता चला कि सीता को वन में घुमाने की बजाय सीता का वह परित्याग कर रहे हैं और लक्ष्मण के हाथों उन्हें वन में छोड़ने जा रहे हैं, तो सीता ने कहा, वाचस्तया मदवचनात् स राजा वहनो विशुद्धा मति यत् समक्षम मा लोकवाद शरणधासी सुतस्य तत्किम सदस्य कुलस्य। लक्ष्मण, जरा उस राजा से कह देना कि मैंने तो तुम्हारी आँख के सामने ही आग में कूदकर अपनी विशुद्धता अर्थात अपनी पवित्रता साबित कर दी थी, तिस पर भी लोगों के मुख से निकला मिथ्यावाद सुनकर तुमने मुझे छोड़ दिया। क्या यह तुम्हारे कुल के अनुरूप है? क्या ये कुल तुम्हारे कुल को शोभा देता है? अथवा क्या यह तुम्हारी विद्वता, क्या महत्ता को शोभा देने वाली है? अब यहाँ पर देखिए, सीता का यह संदेश कड़वा नहीं तो क्या मीठा है? राजा मात्र कहकर उन्होंने उनका, उनको अपना संदेशा भेजा, जबकि राम उनके पति थे। यह उक्ति किसी गंवार स्त्री की नहीं, महाब्रह्मज्ञानी राजा जनक की पुत्री सीता की थी, जो मनु आदि महर्षियों के धर्मशास्त्र का ज्ञान रखने वाली रानी थी।
सीता की धर्मशास्त्रज्ञता का यह प्रमाण आगे चलकर कुछ ही दूर पर कवि ने दिया है। सीता परित्याग के कारण वाल्मीकि के समान शांत, नीतिज्ञ और क्षमाशील तपस्वी तक ने अस्ति ते मन्यु भरताग्रजे में कहकर रामचंद्र पर क्रोध प्रकट किया है। अर्थात राम का कार्य यह अशोभनीय था। अतएव शकुंतला की तरह अपने परित्याग को अन्याय समझने वाली सीता का रामचंद्र के विषय में कटुवाक्य कहना सर्वथा स्वाभाविक है, मानव का स्वभाव है। यदि कोई पुरुष अपनी स्त्री को, गर्भवती स्त्री को वन में छोड़ दे और स्त्री उसको कुछ भी ना कहे, यह एक बहुत ही अजीब बात होगी। न तो यह पढ़ने लिखने का परिणाम है, यह गंवारपन का भी नहीं परिणाम है और नहीं अकुलीनता का। अर्थात यह केवल और केवल मानव स्वभाव का परिणाम है, मानव स्वभाव की बात है। आगे लेखक कहते हैं, पढ़ने लिखने में स्वयं कोई बात ऐसी नहीं जिससे अनर्थ हो सके। अनर्थ का बीज उसमें हरगिज नहीं। अर्थात पढ़ने लिखने से कोई अनर्थ हो, आज तक हमने ऐसा नहीं सुना। पढ़ने लिखने में कोई भी अनर्थ का कारण नहीं। अनर्थ पुरुषों से भी होते हैं, पुरुष भी पढ़ते हैं और अनर्थ अनपढ़ भी करते हैं और पढ़े लिखे भी करते हैं। दोनों से ही अनर्थ होते हैं। अनर्थ दुराचार, पापाचार के कारण कुछ और ही होते हैं। वे व्यक्ति विशेष का चाल चलन देखकर जाने जा सकते हैं। इसमें विद्या, इसमें पढ़ाई का हाथ कतई नहीं है। अतएव स्त्रियों को अवश्य पढ़ाना चाहिए। कहते हैं वो कि पढ़ाई कभी भी अनर्थ का कारण नहीं है। अनर्थ तो कोई भी कर सकता है, चाहे वो पढ़ा लिखा हो, चाहे वो अनपढ़। अपराध कोई भी कर सकता है। दुराचार और पापाचार अनपढ़ भी कर सकता है और पढ़ा लिखा भी। और इस दुराचार पापाचार को हम व्यक्ति के चाल चलन को देखकर समझ सकते हैं। हम यह अर्थ कदापि नहीं लगा सकते कि फला व्यक्ति पढ़ा लिखा है, इसलिए उसने ये दुराचार अथवा पाप किया। आगे कहते हैं कि जो लोग यह कहते हैं पुराने ज़माने में यहाँ स्त्रियाँ न पढ़ती थी अथवा उन्हें पढ़ने की मुमानियत न थी, वे या तो इतिहास को नहीं जानते या फिर जानबूझकर इतिहास को दरकिनार कर रहे हैं, इतिहास को धोखा दे रहे हैं। समाज की दृष्टि में ऐसे लोग दंडनीय हैं जो ये बता रहे हैं कि उस समय की स्त्रियाँ पढ़ी लिखी नहीं होती थी, क्योंकि स्त्रियों को निरक्षर रखने का उपदेश देना समाज का अपकार यानी समाज की बुरा, समाज का विरोध करना, अपकार करना, बुरा करना और अपराध करना है, क्योंकि स्त्रियों से ही समाज की उन्नति संभव है और स्त्रियों की पढ़ाई का विरोध करना समाज की उन्नति में बाधा डालना है। आगे कवि कहते हैं, लेखक कहते हैं कि इस पैराग्राफ में शिक्षा जब शब्द पर जोर दिया गया है और इस पर प्रश्न भी आता है कि शिक्षा क्या है। शिक्षा एक व्यापक शब्द है, बहुत व्यापक शब्द है, उसमें सीखने योग्य अनेक विषयों का समावेश हो सकता है। पढ़ना लिखना भी उसी के अंतर्गत है। शिक्षा केवल पढ़ाई नहीं है, जीवन भर हम शिक्षा प्राप्त कर सकते हैं और पाठ्यक्रम की पढ़ाई उसी का एक भाग है। साइकिल सीखना भी एक शिक्षा है। अर्थात बहुत सारी शिक्षाएँ, बहुत सारी पढ़ाई मिलकर शिक्षा के अंतर्गत आती है। शिक्षा एक बहुत व्यापक शब्द है। इस देश की वर्तमान शिक्षा प्रणाली अच्छी नहीं।
इस कारण यदि कोई स्त्रियों को पढ़ाना अनर्थकारी समझे तो हमें उस प्रणाली को सुधारना चाहिए, संशोधन करना चाहिए, न कि पढ़ने लिखने को दोष देना चाहिए। आजकल यदि पढ़ी लिखी स्त्रियाँ घर का काम नहीं जानती है या फिर किसी के साथ संस्कारपूर्ण व्यवहार करना नहीं जानती है तो इसके लिए पढ़ाई को दोष न देकर हमारी शिक्षा प्रणाली में ही संशोधन करना चाहिए। हमें अपने संस्कारों को सुदृढ़ करना चाहिए, क्योंकि केवल पढ़ना लिखना, किताबों को पढ़ना ही शिक्षा नहीं है। घर में अच्छे संस्कारों को प्राप्त करना, अच्छी अच्छी वस्तुओं को सीखना, अच्छी अच्छी कलाओं को सीखना भी शिक्षा है। प्रणाली बुरी होने के कारण क्या किसी ने ये राय दी कि सारे स्कूल और कॉलेज बंद कर दिए जाएं? लड़कों की शिक्षा प्रणाली ही कौन सी अच्छी है? सारे स्कूल कॉलेज बंद करने की बजाय हमें अपनी शिक्षा प्रणाली में सुधार करना चाहिए। हमें यह देखना चाहिए कि हमें क्या पढ़ाना चाहिए और कितना पढ़ाना चाहिए, हमें किस प्रकार की शिक्षा देनी चाहिए, कहाँ पर शिक्षा देनी चाहिए, घर में या स्कूल में। हम शिक्षा कहीं भी प्राप्त कर सकते हैं, हमें कहीं भी सीख सकते हैं। सीखने की कोई उम्र नहीं होती, किसी भी उम्र में कोई भी कुछ भी सीख सकता है। इन सब बातों पर बहस कीजिए, मनन कीजिए, चिंतन कीजिए, विचार कीजिए, मन में जो आए सो कीजिए, पर ईश्वर के लिए यह बिल्कुल न कहिए कि पढ़ने लिखने में कोई दोष है। यह अनर्थकारी है, अर्थात पढ़ना लिखना, उसका विरोध करना अनर्थ का प्रमाण है। यह अभिमान को उत्पन्न करने वाला है और न पढ़ना लिखना गृह सुख का नाश है। ऐसा कहना सोलह आना झूठ है, अर्थात पढ़ना पढ़ना लिखने से गृह सुख का नाश होता है, यह सोलह आने झूठ है। पढ़ने लिखने से किसी भी समाज, परिवार का, राष्ट्र का उद्धार होता है। एक स्त्री पढ़ती है तो उसका पूरा परिवार पढ़ता है और उसके समाज को, पूरे समाज को उससे लाभ मिलता है। तो ऐसा कतई मत कहिए कि स्त्रियों को पढ़ाने से अनर्थ होते हैं। तो बच्चों, आज हमारा यह पाठ संपूर्ण हुआ। अब मैं आपको एक लिंक शेयर करूंगी जिसमें इसके प्रश्नोत्तर होंगे और आपको इसके प्रश्नोत्तर करने हैं। पाठ को, इस वीडियो को बुक लेकर पढ़ें, बुक लेकर पढ़ते हुए इसको समझेंगे तो इस यह पाठ अधिक समझ में आएगा। और अब हम आगे का पाठ पढ़ेंगे इसके अगले भाग में, और इनके प्रश्नोत्तर आप जल्दी से जल्दी कर देना। आज के लिए बस इतना ही।